हाई गाईस मेरा नाम है दिपतनों आप देख रहे हो मेरी चैनल दिपतनों शिलकोता आज के इस वीडियो पे मैं बात करने बाला हूँ आपके यूट्यूब चैनल को कैसे जल्दी से जल्दी ग्रो करोगे मगर यहाँ पे मैं ऐसा कोई भी ट्रिक्स या टिप्स नहीं देने बाला हूँ जहाँ पे बोला जाता है एक ही दिन में चैनल ग्रो हो जाएगा दो ही दिन में चैनल ग्रो हो जाएगा चैनल ट्रेन के जैसा दोरने रगेगा बुलेट के जैसा दोरने लगेगा ऐसा कुछ बास तब में होता नहीं है जो भी बताऊंगा वो मेरे पार्सनल एक यूट्यूबर के लिए बहुत ज्यादा helpful होने वाला है तो कोई भी दोस्क्राइब ने आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल बेट्टिंग को प्रेस करना ताकि ऐसी वीडियो का नोडिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच चाहे तो नोमर फदर दिले चलिए वी 2019 में fully grow होगा वो भी complete organically तो और देर ना करते हुए चलिए आप जाते हैं mobile के स्क्रीन पे और आपको दिखाता हूँ कैसे आपको grow करना परेगा तो दोस्तों सबसे पहले आपको जो होना परेगा वो है यह वाइटिश creator studio अगर आपके पास नहीं है अगर आप एक नहीं नही creator हो तो आपको शायद मालूम नहीं भी हो सकता है yt studio क्या है तो आपको simply से google का जो यह वाला play store है इस पे आपको जाके यहाँ पे search करना है yt studio yt studio तो यहाँ पे सबसे उपर देख रहे हुआ youtube studio आ गया है तो आपको simply से इसको जो है install कर लेना है उसके बाद ही आप इस process को कर स सकते हो तो yt studio जो है एक नए youtube creator के लिए बहुत ही वाइटल होता है यह mobile application होता है और इस application के थ्रूँ आप आपके youtube channel का जो gmail account है उससे login हो जाना है जिस email account से आपने आपका youtube channel बनाया है उससी email id से इस पे login हो जाना है यहाँ पे आप आपका जो youtube channel का backend है उसको पूरा access कर सकत हो और बहुत जादा helpful है तो आप कैसे इसको यूज करके channel को grow कर सकते हो यह basically मैं इस video पर आपको समझाने बाला हूँ तो बारी की से जरूर समझाना समझ में आये तो आप video को like भी करना अगर ना समझ में आये कोई भी question रहे तो जरूर comment box पर comment करके मुझे बोलना तो मैं आभ आपका जो channel है 100% grow होगा यहाँ पर रॉकेट के जैसा बुलेट के जैसा ना हो मगर दिन बर दिन आपका channel एक-एक step आगे बरेगा और आप अच्छा खासा काम करके YouTube पर नाम कमा पाओगे तो दोस्तों नाक करें आपको बोर्ट चलते हैं discussion में तो दोस्तों सबसे पहले आप आपको simply से view more पर एक क्लिक कर देना है तो मैंने क्लिक कर दिया जैसे ही क्लिक करोगा तो आपके सामने कुछ इस तरीके का दिखाई देगा नजारा तो आपको simply से जो करना है वो है सबसे पहला option रहता है over view, second रहता है revenue और third रहता है discovery तो simply से third वाला option पर आपको क्लिक कर देन है तो मैंने discovery पर क्लिक कर दिया आपको भी simply से discovery पर ही क्लिक करना है उसके बाद दोस्तों main जो section है जिससे आपका growth बहुत जादा होगा वो ही से शुरू होगा तो discovery पर आने के बाद आप अभी देख सकतों यहाँ पे traffic source आपको बताया जाता है सबसे पहले traffic source टाइप रहता ह आपके चैनल पर search होके लोग आये है वीवर आये है तो इसको आपको simply से open करना है क्लिक करके तो जैसे क्लिक करोगे last 28 days का data आपके सामने आएगा पतलब last 28 days में आपके चैनल को जिस time से search किया गया है YouTube प्लैटफॉर्म पे वो सारे keyword यहाँ पे show किया जाएगा तो आप max to max 90 days का ले लेना 90 days का लोग है तो सबसे बहतरिन रहता है last 90 days का data ऐसे select करके आपको ले लेना है उसके बाद आपको देखना है यहाँ पर मैं प्रिक्टेले आपको समझाओंगा सबसे पहले देखिए यहाँ पर मेरा जितने सारे Facebook टाम से related search है मेरे चैनल पर जादा है यहाँ पर तमाम वीडियो पर आप जाके देख लेना view भी as compared to other video जादा है तो आपको भी ऐसे ही देखना है आपके YT studio को open करके कि कौन सा search time से आपका traffic generate हो रहा है मतलब आपके चैनल पर viewer आ रहा है उसी topic से related video आपको बनाते जाना है और यही सारे keywords को आपके आपके वीडियो पर लगान है आपके title पर लगाना है आपके description पर लगाना है आपके keyword मतलब tag बला प्वाट पर भी यह सारे keyword को लगा के आपको वीडियो बनाना है मगर याद रखना दोस्तों जो topic पर आप वीडियो बनाओगे उसी topic का title होना चाहिए description होना चाहिए tag होना चाहिए related ऐसा नहीं होना चाहिए कि video किसी topic पर है और title किसी दूसरे topic यहां से लेके लगा दिया ये भी नहीं होना चाहिए तो ये अगर आप continuous लिक करते रहोगे ये search time को समझके ये सारे चीज़ को देखके उसी से related video तो आपके चैनल को जादा व्यू, जादा वाच टाइम और जादा सस्क्राइबर मिलने का उमीद आप लगा सकते हो जिससे आपका चैनल जल्दी से जल्दी 2019 में ग्रो हो जाएगा तो ये ट्रिक्स को आपको एपलाई करने के लिए YT Studio को इस्तमाल करना YT Studio को डाउनलोड करना मुबाईल पे बहुत जरूरी है तभी आप Discovery पे जाके ये टॉप YouTube सर्चेस के बारे में जान सकते हो और फिर टॉप YouTube सर्चेस को जानके ये सारे जो टार्म आपके चैनल के आएंगे उससे related topic पे आप वीडियो बना सकते हो और अगर आपको लगे के एक दो सर्चेस सेम कीवर्ड से है तो वो ही सेम कीवर्ड आपके टाइटल पे फिर डिस्क्रिप्शन पे फिर टाइटल टैग में आपको यूज करना है और वीडियो भी उसी टाइटल से related उसी जो भी topic है उसी से related आपको बनाना है जिससे आपके चैनल को जादा से जादा वीव आएगा और जादा से जादा वो सर्च रेजल्ट पे जाएगा सर्च ट्राफिक मिलेगा उसको और चैनल का ग्रो भी जल्दी से जल्दी होगा 2019 में आशा कर तो आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा helpful और informative रहा है अगर वीडियो informative रहा है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना कोई भी दोस्त में चैनल पे नहीं आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बट्न को प्रेस कर लेना ताकि ऐस ये वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच जाए आज के इस वीडियो को आखी तक देखने के लिए आप लोगों का शुक्रिया आच्छा अच्छा काम करो ममी पापा का नाम करो दोस्तों बाई